किसी को मैच देखने मजा आया हो या ना आया हो, लेकिन थला की बैटिंग देखने के मजा आया। भले ही दो ही गेंद खेली, लेकिन माहौल बना दिया भाई, माहौल बना दिया, माहौल। चेन्नई वाले तो इसीलिए खुश हो जाते हैं कि सिर्फ कोई भी खेले या ना खेले, बस उनको थला मैदान में चाहिए। ना हो जडेजा का आउट करने की प्रे करनी हो या फिर डेरी मिचेल के आउट करने की प्रे करनी हो, क्योंकि उनको सिर्फ मैदान में चाहिए थला। थला आते ही पूरा मैदान गूंज उठा, थला थला, धोनी धोनी धोनी। लेकिन चलिए हम आ, आ जाते हैं मैच में क्या हुआ कल, चलो देख लेते हैं एक बार, रिव्यू कर लेते हैं जल्दी जल्दी, आ जाए आ जाए। तो मैच हुआ भाई सनराइज हैदराबाद विषय चेन्नई सुपर किंग का। हैदराबाद ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। देखा जाए तो दोनों ही टीम बहुत ही मजबूत है बॉलिंग में, बैटिंग में, अब सबको पता ही है। दोनों एक दूसरे को टक्कर देने के लिए ही आई थी वो देखते हैं। लेकिन हैदराबाद ने पहले टॉस जीता और पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया। तो चेन्नई की तरफ से बैटिंग करने आए रचिंद्र रविंद्र और ऋतुराज गायकवाड़, दोनों ही बड़े अच्छे ओपनर है। रचिंद्र रविंद्र जिस तरह से शुरुआत करते वैसे ही की, लेकिन सिर्फ बारह रन बनाकर भुवनेश्वर के शिकार हो गए। इसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ और अजिंक्य रहाणे के बीच में अच्छी पार्टनरशिप की, लेकिन ऋतुराज रन बनाकर आउट हो गए।
छब्बीस।
इसके बाद अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे के बीच 119 रन की पार्टनरशिप बनी, जिसमें शिवम दुबे ने पैंतालीस रन बनाए, वो भी सिर्फ चौबीस गेंदों में एक सौ सतासी के स्ट्राइक रेट से, जिसमें दो चौके चार छक्के शामिल थे। शिवम दुबे भी पैट कमिंस के हाथ के शिकार हुए, भुवनेश्वर ने कैच पकड़ा और इसके बाद आया रविंद्र जडेजा। मुझे ये पता नहीं चला इसके पास डेरी मिचेल थे फिर भी रविंद्र जडेजा को क्यों भेजा, लेकिन ठीक है। रविंद्र जडेजा ने बनाए तेईस गेंदों में इकतीस रन और अजिंक्य रहाणे ने बनाए पैंतीस रन। इसके बाद आए डेरी मिचेल, डेरी मिचेल ने तेरह रन बनाकर वो भी नटराजन के शिकार हुए। इसके बाद आया थला, लेकिन थला के पास उस गेंद ज़्यादा थी नहीं, सिर्फ दो गेंद खेले एक रन बनाई, पचास की स्ट्राइक रेट से बनाई। लेकिन कोई बात नहीं, चेन्नई सुपर किंग को खुश होने के लिए सिर्फ थला को मैदान में होना चाहिए, वो फिर रन बनाए ना बनाए। ऐसे चेन्नई सुपर किंग ने बीस ओवर में पाँच विकेट गंवाकर एक सौ पैंसठ रन बनाए और हैदराबाद को एक सौ छियासठ रन बनाने का टारगेट दिया। जवाब में जब हैदराबाद की टीमें चेस करने आई तो ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा दोनों इस तरह से टूट पड़े चेन्नई के बॉलर पर कि कहर बरसा दिए। ट्रेविस हेड तो मान लो कि अभी ठीक ठाक खेल रहा था, लेकिन अभिषेक शर्मा जिस तरह से खेला उसने सिर्फ बारह गेंदों में सैंतीस रन बनाए, जिसमें तीन चौके और चार छक्के शामिल थे। तीन सौ आठ स्ट्राइक रेट से बनाए। अभिषेक शर्मा को दीपक चहर और जडेजा के हाथों कैच करवा दिया, लेकिन पावर प्ले में सिर्फ 78 रन बना दिए। इसके बाद एडम मकरम और ट्रेविस हेड की अच्छी पार्टनरशिप हुई, जिसमें एडम मकरम ने पचास रन बनाकर वो भी मोइन अली ने एलबीडब्ल्यू कर दिया। ट्रेविस हेड को भी ट्रेविस हेड इकतीस बनाकर आउट हो गई, लेकिन पूरा मैच हैदराबाद के पक्ष में जा चुका था। तब आए शहजाद अहमद और हेनरी क्ला, हेनरी क्लासिन ने भी अच्छी खेला और अंत में जब नीतीश कुमार रेड्डी ने सिक्स लगाकर सिर्फ अठारह पॉइंट एक ओवर में ही हैदराबाद को मैच जीता दिया। सच में यार पैट कमिंस ने सच में इंडिया का क्राउड चुप कराने है, उसने बोला नहीं था, लेकिन इस बार धोनी को भी चुप करा दिया भाई। क्या कहना आप।